दोस्तों एक बार फिर आपका स्वागत है आपके अपने चैनल YOUR INTRADAY COACH में। दोस्तों मार्केट में आज दोनों तरफ मोमेंटम हुआ, आप कैसे इस मोमेंटम को कैच कर सकते थे और कैसे आज आप दोनों साइड का मोमेंटम पकड़ सकते थे और कल मार्केट में क्या हो सकता है, मतलब मंडे को मार्केट में क्या हो सकता है, इसके बारे में हम लोग चर्चा करते हैं। चलिए चलते हैं चार्ट के ऊपर। अरे ये, ये आ, मेरा आज का प्रॉफिट है। आज मेरा प्रॉफिट हुआ है सिक्सटी थाउजेंड का। आप देख सकते हो, थोड़ा मैं बिजी था हॉस्पिटल वगैरह के चक्कर में, तो मैं आज इसको एग्जिट नहीं कर पाया और थ्री थर्टी हो गया था, इसलिए ये छूट के रह गया, नहीं तो मुझे इसको एग्जिट करना था। पीएल आप लोग जानते हैं कि मैंने इसको शॉर्ट किया है, मैं चाहता हूं कि ये ज़ीरो हो जाए, तो मैं इसको ज़ीरो होने का वेट करूंगा और एक हफ्ता बचा है एक्सपायरी को, तो एक हफ्ता मैं इसका वेट करूंगा। उसके अलावा बाकी मैंने बैंक निफ्टी में forty three thousand nine hundred का पुट तीन सौ बत्तीस पर सेल किया है। देख रहे हैं आप मेरी क्वांटिटी देखिए, केवल वन फिफ्टी क्वांटिटी, निफ्टी में भी केवल वन फिफ्टी क्वांटिटी, उसमें भी हमको अच्छा प्रॉफिट मिल रहा है। तो मैं आप लोगों से यही कहना चाहता हूं कि छोटी-छोटी क्वांटिटी में भी बड़ा-बड़ा प्रॉफिट किया जा सकता है। केवल आप लोगों को ध्यान देना है प्राइस एक्शन क्या कह रहा है। मैं जो आपको LEVELS देता हूं उन LEVELS को आप अपने चार्ट पर ड्रॉ करके रखिए। उन LEVELS के पार होने पे, एक लेवल पार होने पे आप एंट्री करिए, दूसरे लेवल पे आप एग्जिट करिए या अपना स्टॉप लॉस ट्रेल करिए। कैसे, मैं आपको बताता हूं। चलिए चार्ट के ऊपर चलता हूं और देखता हूं कि आज मार्केट में क्या हुआ। सबसे पहले बात कर लेते हैं निफ्टी की। देखिए ये LEVELS जो लोग लगातार मेरे वीडियो देख रहे हैं उन्हें पता है ये LEVELS मैंने आज नहीं बनाए हैं, ये LEVELS मेरे पहले के बने हुए LEVELS हैं जब मैं LEVELS देता हूं। और मार्केट में आज क्या हुआ, मार्केट इस लेवल के पास ओपन हुआ और कहां तक आया मार्केट, हमारे इस लेवल तक। ये अगर आप एक महीने दो महीने पहले जब मार्केट अठारह हज़ार पार नहीं किया था उस समय का आप वीडियो देखेंगे, तब मैंने ये लेवल ड्रॉ किया था कि अठारह हज़ार सात और अठारह हज़ार अट्ठावन एक ऐसा लेवल है जब मार्केट इसके ऊपर निकलेगा तो एक बहुत अच्छी रैली देगा और अगर इसके नीचे गया तो बहुत अच्छा डाउनसाइड मूवमेंट मिलेगा। आप मेरे पुराने वीडियो उठा के देखिए, ये तभी का लेवल ड्रॉ है, आज से एक डेढ़ महीने पहले का लेवल ड्रॉ है। और देखिए मार्केट लेवल को कैसे रिस्पेक्ट करता है। आज मार्केट यहाँ खुला, इसके बाद मार्केट ने इस लेवल को रिस्पेक्ट किया, डबल बॉटम बनाया, डबल बॉटम बनाने के बाद मार्केट ऊपर निकल गया। और हमने आपको जो लेवल दिया था अठारह हज़ार दो सौ का, मैं पिछले दो तीन वीडियो से बार बार कह रहा हूं, अगर अठारह हज़ार दो सौ लेवल तोड़ेगा तो मार्केट कम से कम सौ पॉइंट नीचे जाएगा।
18,200 का लेवल तोड़ेगा तो मार्केट कम से कम 100 पॉइंट ऊपर जाएगा। मैं बार बार आप लोगों को ये कह रहा था और आपने देखा, दो बार देखा, यहाँ पे तोड़ा मार्केट नीचे गया, यहाँ पर इसने तोड़ा मार्केट नीचे गया। अब अगेन इस रैली को कवर करके मार्केट 18,205 के लेवल पर आ चुका है। अब अगर मार्केट इस लेवल का सपोर्ट लेकर ऊपर की ओर चलता है तो आपको ये लेवल दोबारा देखने को मिलेंगे। 18,260 का, 18,314 का, बीच का भी मैं एक लेवल आपको दूंगा 18,445 का। तो पहले मार्केट को, मार्केट कैसे जाएगा, मार्केट ऐसे जाएगा, इसको रिस्पेक्ट करेगा और फिर मार्केट ऊपर की तरफ जाएगा। तो आपको केवल पता होना चाहिए कि मार्केट में आप कहाँ पर ट्रेड ले सकते हो। आप देखते होंगे मेरे चार्ट पे हमेशा ये मूविंग एवरेज बना रहता है। आप देखो इसको, जब भी ये इसको कवर करता है, ये क्रॉस करता है, तो देखिए मार्केट कितनी अच्छी रैली देता है। जब भी इसको क्रॉस करता है मार्केट कितनी अच्छी रैली देता है। इस लाइन का लगातार सपोर्ट किया मार्केट ने, यहाँ पर इसको ब्रेक किया, देखिए जबरदस्त रैली आपको देखने को मिल रही है। मार्केट ने इसको क्रॉस किया, रिस्पेक्ट किया, रिस्पेक्ट करने के बाद थोड़ा सा नीचे आने के बाद मार्केट दोबारा इस लेवल को पार कर गया। तो आप कोई भी चीज अप्लाई करिए, आपको हमेशा प्रॉफिट मिलेगा, केवल आप एक चीज पर कायम रहिए। तो अब देखिए मार्केट 18,205 के 200 के ऊपर जाकर इसने क्लोजिंग दी है। अगर मार्केट 200 के ऊपर बना रहता है तो आप 18,199 का स्टॉप लॉस लेकर और इसमें आप ऊपर की ओर बाइंग करके चल सकते हो। एक हर्डल है 18,260 का। हो सकता है मार्केट मंडे को 260 के ऊपर ही ओपन हो। अगर ऊपर ओपन होगा और 18,200 का आप स्टॉप लॉस लगा के इसको आप ऊपर के लिए वेट कर सकते हो। तो इसमें आप बाई कहाँ पे कर सकते हो मैं आपको बता देता हूँ। आप बाई करोगे निफ्टी को, निफ्टी को आप बाई करेंगे 18,199 हमारा लेवल था, 18,203 पे क्लोज हुआ। आप 18,200 का स्टॉप लॉस लगा के, वैसे तो इस लेवल के बीच में आप ट्रेड करने से अगर बच सकते हैं तो बचिए, आप 18,260 पर बाई करिए। स्टॉप लॉस कहाँ डालिए, 18,225 का स्टॉप लॉस डालिए। और जो टारगेट है वो टारगेट रहेगा आपका, पहला टारगेट रहेगा 18,314 का, दूसरा टारगेट रहेगा 18,380 का और तीसरा टारगेट रहेगा 18,445 का। तो इन तीन टारगेट के लिए आप निफ्टी को बाई करके चल सकते हो। बैंक निफ्टी को आप कहाँ पे बाई कर, निफ्टी को सेल कहाँ पर कर सकते हो। अब देखिए मार्केट ने इस तरह से ये प्राइस एक्शन बनाया था, एम बनाया था, इसको इसने फेल कर दिया और मार्केट ऊपर की ओर चला गया। अब मार्केट जब तक इस लेवल के नीचे नहीं आता है, यानी 18,150 के नीचे ट्रेड करना शुरू नहीं कर देता लगातार, तब तक मार्केट जो है अब अपसाइड में मूव कर सकता है। तो आप निफ्टी को सेल करेंगे 18,150 के नीचे, 18,150 के नीचे सेल करेंगे, स्टॉप लॉस डालेंगे 18,185 का, 185 का, और जो टारगेट आएगा, पहला तो टारगेट आएगा आपका 18,100 का, दूसरा आएगा 18058 का और तीसरा आएगा 18007 का। इन तीन टारगेट के लिए आप निफ्टी को सेल करके चल सकते हैं। अगर हम बैंक निफ्टी की बात करें तो निफ्टी बैंक में भी आप देखेंगे कि जो LEVELS हमने दिए थे वो सारे के सारे LEVELS जो हैं मार्केट को, मैंने आपको ये तैंतालीस हज़ार छः सौ का नौ का लेवल, आप मेरे कल का वीडियो, परसों का वीडियो, पहले का वीडियो उठा के देखिए, आप ये लेवल आप देखिए मेरे के जो LEVELS मैं आपको देता हूँ वो कितने इंपॉर्टेंट है। इन LEVELS का सपोर्ट लेके मार्केट अगेन ऊपर गया है। अब मार्केट में हर्डल है 44,155 का। अगर मार्केट मंडे को गैप अप खुलता है तो हो सकता है कि ये मार्केट 44,155 के ऊपर खुले। अगर नहीं खुलता है तो फ्लैट खुलता है तो आप इसमें 44,000 के ऊपर इसमें बाई करके चल सकते हैं, क्योंकि मार्केट ने यहाँ पर क्या किया है, एक रेजिस्टेंस लिया है। तो आप बैंक निफ्टी को बाई करेंगे 44,000 पर बाई करेंगे, स्टॉप लॉस डालेंगे 43,930 का स्टॉप लॉस डालेंगे और जो टारगेट आपका निकल के आएगा वो टारगेट आएगा, पहला टारगेट तो आएगा 44,155 का, दूसरा टारगेट आएगा 44,230 का और तीसरा टारगेट आएगा 43,350 का। इन तीन टारगेट के लिए आप बैंक निफ्टी को मंडे को बाई करके चल सकते हैं। सेल कहाँ करेंगे? सेल मैंने आपको पिछले वीडियो में भी बताया था, 43,817 का लेवल इंपॉर्टेंट है। और देखिए आज जैसे ही इस लेवल को इसने ब्रेक किया, एक इनसाइड कैंडल बनाई और इनसाइड कैंडल बनाने के बाद मार्केट सीधा 43,609 पर आ गया। तो सेल आप हम तब तक नहीं करेंगे जब तक मार्केट 43,817 को नीचे की साइड ब्रेक ना करे। तो आप सेल करोगे बैंक निफ्टी को कहाँ करोगे, अट्ठारह, forty three thousand eight one seven के लेवल पे आप इसको सेल करोगे, स्टॉप लॉस डालोगे 43,900 का स्टॉप लॉस डालोगे और जो टारगेट निकल के आएगा वो पहला टारगेट तो आ जाएगा आपका 43,720 का, दूसरा टारगेट आएगा 43,609 का और तीसरा टारगेट आएगा 43,500 का। तो इन तीन लेवल के लिए आप बैंक निफ्टी को सेल करके चल सकते हो। दोस्तों मुझसे कई लोग कह रहे थे कि सर आपने अभी क्या लेवल देना बंद कर दिए। मैं क्रूड ऑयल के लेवल देता हूँ, ट्रेड नहीं दे पा रहा हूँ क्योंकि मैं पिछले दो दिनों से छोटे भाई की बेटी की तबीयत ख़राब होने की वजह से मैं हॉस्पिटल में बिजी था, मैं मार्केट में था नहीं, इसलिए सुबह सुबह मैं आप लोगों को मार्केट ओपन होने के पहले लेवल दे के निकल गया हूँ, निकल जाता हूँ और उसके बाद में वापस लौट के आया हूँ तीन साढ़े तीन बजे के बाद। तो जो भी ट्रेड आप यहाँ पर देख रहे हैं वो ट्रेड मैंने मोबाइल से किया है। इसको मैं रिफ्रेश कर देता हूँ। ये ट्रेड जो किया है मैंने वो मोबाइल से किया है। आज लेड मनी में एक बहुत अच्छा ट्रेड मिला था तो हमने आज इसको बाई किया था। बाई करने के बाद इसमें ग्यारह हज़ार रुपये का प्रॉफिट हुआ। तो दोस्तों अगर छोटा छोटा ट्रेड भी लोगे ना आप तो भी आप अच्छा प्रॉफिट कर सकते हो। जरूरी नहीं है कि आप हैवी क्वांटिटी में, देखिए हैवी क्वांटिटी में ट्रेड कौन लेता है? हैवी क्वांटिटी में ट्रेड केवल वही लोग लेते हैं जो पूरी तरह से शेयर मार्केट को समर्पित है, उनकी इनकम का जरिया ही शेयर मार्केट है और उनके पास अकाउंट में पैसा है बहुत ज़्यादा। हम और आप जैसे जो लोग हैं जो केवल एक दो घंटे के लिए मार्केट में बैठते हैं, तो एक दो घंटे में अगर आप कुछ पैसा बना ले रहे हो तो ये पैसा आपके लिए बहुत है। तो कोशिश करिए छोटी क्वांटिटी में ट्रेड करिए, बड़ी क्वांटिटी की ज़रूरत नहीं है और छोटी क्वांटिटी में भी ट्रेड करके आप इतना पैसा बना सकते हैं। अब देखिए मैंने केवल 150 क्वांटिटी सेल की थी, कहाँ पर की थी? 100 पे। कहाँ पर बंद हुआ? 49 पे। हमें seven thousand five fifty seven रुपये मिला। ये 150 क्वांटिटी हमने 332.11 के एवरेज प्राइस पर सेल की, 212 हमको यहाँ पे भी लगभग लगभग उन्नीस हज़ार रुपया मिला। तो आप देख सकते हो उन्नीस और आठ सत्ताईस, सत्ताईस हज़ार रुपये तो केवल मुझको इसमें मिल गया। केवल कितनी क्वांटिटी है? डेढ़ सौ क्वांटिटी। तो दिन का बीस हज़ार रुपया, पंद्रह हज़ार रुपया अगर आपको मिल रहा है छोटी डेढ़ सौ क्वांटिटी में, तो क्या ज़रूरत है आप पंद्रह सौ क्वांटिटी सेल करें या डेढ़ हज़ार क्वांटिटी सेल करें या पंद्रह हज़ार क्वांटिटी, ज़रूरत नहीं है। आप छोटी छोटी क्वांटिटी से ट्रेड करिए, लेवल का ध्यान रखिए, आपको बहुत अच्छा प्रॉफिट होगा। चलिए दोस्तों इसी के साथ वीडियो समाप्त करता हूं। अगर आप लोगों ने अभी तक YouTube channel सब्सक्राइब नहीं किया तो YouTube channel सब्सक्राइब कर दीजिए और TELEGRAM CHANNEL का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, आप चाहें तो ज्वाइन कर सकते हैं। दोस्तों इसी के साथ वीडियो समाप्त करता हूं, धन्यवाद।